एक गांव में चतुर नाम का एक आदमी रहता था। वो एक राजा के दरबार में काम करता था। वो बहुत चालाक था पर आलसी भी था। एक दिन घर में आते ही उसकी पत्नी उसे बोली, मैंने कितनी बार आपसे कहा कि कुएं से पानी निकालकर बाहर बागीचे में डालो, पूरा बगीचा सूख रहा है, बाहर जाकर देखो कितनी धूप है। चतुर सोचने लगा, बात तो सही है पर इतना पानी निकालेगा कौन, चलो बाहर जाकर कोई आइडिया लगाते हैं। ये सोचकर वो बाहर आ। चतुर ने देखा कड़ी धूप की वजह से बहुत से पौधे मुरझा चुके हैं, पर कुएं से पानी निकालेगा कौन। बगीचे में टहलते हुए वो एक कोने की दीवार के पास आया तो उसने देखा कि दो चोर बाहर एक गड्ढा खोद रहे हैं। एक चोर दूसरे से बोला, आज रात को चतुर के घर में चोरी काटे हैं। मैंने सुना है कि चतुर ने राजा के दरबार से काफी सोना इकट्ठा किया है। चतुर घर पर लौटने के बाद सोचने लगा, चोरों को किस तरह सबक सिखाया जाए। आखिर उसके दिमाग में एक आइडिया आया और वो खुश हो गया। चतुर अपनी पत्नी को लेकर दीवार के पास आया और चोरों को अनदेखा कर बोला, अरे सुनती हो, मुझे दरबार में पता चला है कि गांव में चोरियां हो रही है। इससे पहले कि हमारे घर में चोरी हो, जाओ और जितना सोना हमारे पास है सब एक बोरी में भर लाओ। चतुर की पत्नी ने घर में जाकर एक बोरी में बहुत से पत्थर रखकर उसका मुंह बांध दिया और बागीचे में ले आई। चतुर ने बोरी को कुएं में डालने को कहा। दोनों चोर छुप कर ये सब देख रहे थे। चतुर अपनी पत्नी से बोला, देखो अगर चोर आ भी गए तो उन्हें हमारे घर में सोना नहीं मिलेगा, क्योंकि सोना तो कुएं में रखा है। रात होते ही दोनों चोर चतुर के बागीचे में आ गए। इन्होंने देखा कुएं में पानी तो बहुत है पर कुआं ज्यादा गहरा नहीं है। दोनों ने फैसला किया कि वो कुएं का पानी बाहर फेंक देंगे और जैसे ही बोरा नजर आए वो उसे निकाल लेंगे। बस फिर क्या था, दोनों बाल्टियां लेकर कुएं में उतर गए और पानी बाहर फेंकने लगे। पानी तो बहुत ज्यादा था पर सोने का लालच भी ज्यादा था, इसलिए दोनों रात भर पानी बाहर फेंकते रहे। रात भर में इतना पानी निकाल दिया कि बाहर नदियां बहने लगी। आखिर में जब इन्होंने बोरा बाहर निकाल कर खोला तो उसमें इन्हें सिर्फ पत्थर मिले। दोनों चोर बहुत पछताने लगे। वो समझ गए कि चतुर ने उनका इस्तेमाल करके कुएं से पानी निकाला है। पर चतुर का काम तो हो चुका था, पूरा बगीचा पानी से भर गया था और कुछ दिनों के बाद बगीचा फिर से फूलों से भर गया।